Hello Dosto, इस वीडियो में हम जो है NX Audio का एकदम नया जो एम्पलीफायर है MT 1801 उसके Back Panel का setting करना सीखने वाले हैं। और ये एम्पलीफायर कौन सी डेट को लॉन्च होने वाला है वो डेट भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो ये जो एम्पलीफायर है उसका हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है फुल डिटेल में, अगर वो आपने नहीं देखा तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाकर के आप देख सकते हो। तो दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त दिलीप परमार, आप देख रहे हैं dj shakti. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये है NX Audio का MT 1801 amplifier और ये है एम्पलीफायर की Back Panel. तो इसमें जो है कुछ स्विचेस देखने को मिल जाती है। तो इसका setting कैसे करना है, तो सबसे पहले लिमिटर देखने को मिल जाता है। तो लिमिटर को हमेशा ऑन ही रखना है, ठीक है, क्योंकि एम्पलीफायर जो है लिमिट में चलेगा तो हमारा स्पीकर जो है जलने से बचेंगे। तो लिमिटर को हमेशा ऑन ही रखिए। उसके नीचे सेंसिटिविटी की स्विच मिल जाती है जिसमें तीन ऑप्शन है, 0.775 वोल्ट, 1.0 वोल्ट और 1.44 वोल्ट। तो ये जो स्विच है उसे जो है 0.775 वोल्ट पर रख दीजिए। अगर कहीं बार ऐसा हो कि वॉल्यूम जो है थोड़े से ही खोले आपने और आवाज जो है ज्यादा आ रही है, ठीक है, मतलब आउटपुट ज्यादा निकल रहा है, तो आपको क्या करना है, उस टाइम जो है ये स्विच जो है उसे 1.0 वोल्ट पर ले लीजिए या फिर 1.44 वोल्ट पर भी रख सकते हैं। लेकिन नॉर्मली ये जो स्विच है उसे आप 0.775 वोल्ट पर सेट कर दीजिए। उसके नीचे दिया गया है ऑपरेशन मोड, जिसमें है स्टीरियो, पैरेलल और ब्रिज। तो भैया अगर आप ये एम्पलीफायर को स्टीरियो रखकर चलाते हैं तो ये मान लीजिए हमारा एक मिक्सर है, मिक्सर में से दो आउटपुट निकलते हैं, लेफ्ट और राइट। तो लेफ्ट और राइट दोनों आउटपुट निकलेंगे, वो आपको यहाँ पर एम्पलीफायर में चैनल ए और चैनल बी दोनों में कनेक्ट करने हैं, ठीक है, स्टीरियो में अगर चलाते हो तो। तो यहाँ पर आप जो है जैक से भी कनेक्ट कर सकते हैं और एक्सएलआर भी लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप इस एम्पलीफायर को पैरेलल में चलाते हो यानी कि मोनो, तो ये जो मिक्सर है हमारा उसमें से एक ही आउटपुट निकलेगा, ठीक है, मतलब आपको या तो लेफ्ट से आउटपुट निकालना है या तो राइट से लेना है। तो मान लीजिए हमने यहाँ से लेफ्ट से लिया और यहाँ पर एम्पलीफायर में जो है चैनल ए जो है उसमें ही आपको लगाना है, ठीक है, आप जैक में लगा सकते हो या फिर एक्सएलआर में। तो एक ही आउटपुट अगर आप एम्पलीफायर में लगाओगे तो एम्पलीफायर की दोनों चैनल जो है वो काम करेगी। तो पैरेलल में आपको इस तरह से कनेक्शन करना है। और अभी बात करें ब्रिज की, तो अगर आप एम्पलीफायर को ब्रिज मोड में चलाते हो तो उसमें भी इसी तरह से करना है, मिक्सर से एक आउटपुट निकालना है और एम्पलीफायर में जो है चैनल ए है उसमें इन कर देना है, ठीक है, तो पूरा एम्पलीफायर जो है चलेगा। उसके बाद आता है फिल्टर, यानी कि लो पास, बाईपास और हाई पास। तो अगर आप इस एम्पलीफायर में बेस को चलाते हो तो स्विच को जो है लो पास की साइड रख दीजिए। और लो पास में जो है आपको फिल्टर देखने को मिल जाता है 160 हर्ट्ज का। और अगर आपको इस एम्पलीफायर में टॉप यानी कि मिड चलानी है तो भैया स्विच को बाईपास में रखिए। अगर आपको इस एम्पलीफायर में एचएफ चलानी है तो भैया ये स्विच को हाई पास की तरफ रख दीजिए। उसके नीचे आता है लो कट 30 हर्ट्ज, तो ये जो है लो को कट करता है, मतलब 30 हर्ट्ज के नीचे की जो भी फ्रीक्वेंसी है उसको जो है कट कर देता है। तो ये स्विच जो है मेरे हिसाब से ऑन ही रखनी चाहिए। अगर आपको ऑन रखनी है तो आप जो है ऑफ भी रख सकते हैं। उसके नीचे जो है लो फ्रीक्वेंसी एनहांस्ड, यानी कि ये जो है 100 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को बढ़ा देता है। तो ये जो है आप अपने हिसाब से देखिए, मतलब आप जब भी इस एम्पलीफायर में बेस को लगाएंगे उसके बाद आपको देखना है ये स्विच को ऑन करके, ठीक है। तो ये जो है लो की फ्रीक्वेंसी को बढ़ा देगा 100 हर्ट्ज तक। तो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इस स्विच को ऑन रखिए, बाकी इस स्विच को आप ऑफ भी रख सकते हैं। उसके नीचे दिया गया है ग्राउंड, तो ग्राउंड को भी हमें जो है ऑन ही रखना है। तो यहाँ पर जो है दो स्पीकर के सॉकेट है, यहाँ से आप अपने स्पीकर को कनेक्ट कर सकते हो और बाइंडिंग पोस्ट भी दिया गया है। तो चलिए अभी इसकी Launch Date बताता हूँ। तो हमने इसका वीडियो जो है करीब एक महीने पहले बनाया था, तो उस वीडियो में हमने जो है एम्पलीफायर की सभी डिटेल्स के बारे में बताया है। तो वो वीडियो नहीं देखा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर के देख लेना। तो ये एम्पलीफायर जो है 15 मार्च को जो है लॉन्च होने वाला है, उसके बाद हमें जो है मार्केट में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसी महीने में जो 15 तारीख आती है उसमें जो है लॉन्च होगा, 15 मार्च 2022। तो दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए और ऐसे ही नए नए वीडियोस देखने के लिए हमारी dj shakti चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ऑल पर सेट कर देना, ताकि नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं जल्द ही एक नए वीडियो के साथ।